Hey everyone, it's me Hamza and you are watching HT Reacts. Welcome back to the channel. कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? तो अ, जिस टाइटल पे आज बात करने वाले हैं, पढ़ तो चुके होंगे कि एम्बेसी क्या भारत तो पूरा पाकिस्तान ख़रीद सकते हैं। वेल, जितने आपके सेंट्रल रिजर्व में पैसे हैं वो हमारे पास हैं सिर्फ 4.5 बिलियन डॉलर्स और आपके पास हैं तकरीबन 600 प्लस बिलियन डॉलर्स। तो आटे में नमक के बराबर हिसाब किताब है। और अगर रियल एस्टेट परचेज़ करना शुरू करें इंडिया तो पूरा मुल्क आसानी से ख़रीद सकता है, even with assets, government assets कर सकते हैं। ये चीज़ हम देख रहे हैं ना, दुबई में आप देख लें कि नाइन्टी परसेंट जो प्रॉपर्टी पे इन्वेस्टमेंट है वो इंडियंस की है और बढ़ रही है। आ, वो ऐड देखते हैं ना आप, डैन्यूब का घर। <laughs> तो आइए देखते हैं, पहले वीडियो देख लेते हैं। कई बार टाइटल बड़ा अग्रेसिव होता है, अंदर बात कुछ और होती है, लेकिन हम देखेंगे फिर कोई बात करेंगे। शुरू करते हैं, थ्री टू वन एंड
नमस्ते दोस्तों, जय हिंद। हिंदुस्तान स्पेशल में आपका स्वागत है दोस्तों।
नमस्ते।
हाल ही में पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने अमेरिका में स्थित अपने दूतावास की इमारत को बेचने की मंजूरी दी थी।
Embassy
अब इसे खरीदने के लिए बोली लगनी शुरू हो चुकी है।
जी
इस इमारत के लिए बोली लगने वालों में एक भारतीय भी शामिल है। यह इमारत अमेरिका की राजधानी वॉशिंगटन के पॉश इलाके में है और इसकी कीमत करीब 60 लाख अमेरिकी डॉलर बताई जा रही है।
जी, इसके बड़े चर्चे हो रहे हैं।
इस इमारत में पहले पाकिस्तानी दूतावास का डिफेंस सेक्शन था। पाकिस्तानी अखबार के अनुसार भारतीय रियल्टर ने कथित तौर पर 5 मिलियन डॉलर्स की बोली लगा दी है। अमेरिकी राजधानी में पाकिस्तानी राजनयिक सूत्रों ने बताया है कि लगभग 6.8 मिलियन डॉलर की उच्चतम बोली एक यहूदी समूह ने लगाई है। अब पाकिस्तान की इमारतें नीलाम होते देख पाकिस्तान में इस पर बड़े जोरों शोरों पर बहस शुरू हो चुकी है और पाकिस्तानी मीडिया ये चर्चा कर रहा है कि दूतावास तो छोड़ो, भारत हमारा पूरा मुल्क खरीदने जा रहा है।
ज्यूइश फर्म है। हुकूमत को बड़ी लान तान का सामना है अपोजिशन की तरफ से।
फिर दूसरी जो बात है, ये देखें, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज, वो ये कह रहे हैं, मैं, मैं इसको हैरान हुआ हूँ, ये जो 26 स्लाइड है हिंदुस्तान टाइम्स की, इंडिया ने बिलियंस ऑफ दिया एड के लिए श्रीलंका को, बड़ा अच्छा
शाहिद मसूद साहब यार ये तज्जिया देता है लेकिन ये फिर कोर्ट बुलाती है ना तो ये मुकर जाता है।
हम्म।
किया। अब ये पाकिस्तान में क्या हो रहा है, फिर डॉन को कोट कर देते हैं जल्दी से, डॉन को। तो डॉन ये खबर लगा रहा है आज की, ये आज का डॉन ये कह रहा है कि जी Islamabad gets 3 bids for Washington property, 17वीं स्लाइड।
हम्म
वो कह रहे हैं जन अनवर इकबाल साहब हमारे जबरदस्त, वो कह रहे हैं हाईएस्ट बिड जो है, हाईएस्ट बिड, एक मिनट अगर स्लो कर सकते, हाईएस्ट बिड आई है एक ज्यू कंपनी की तरफ से, और वो ये
बिल्कुल।
हाँ हाँ।
कह रहे हैं कि इसको जो है ये हम यहाँ पर अपना एक, ये 6.8 बिलियन की ज्यूइश ग्रुप कह रहा है कि यहाँ सिनागॉग बनाएंगे। दूसरी बिड आई है 5 मिलियन की इंडियन रिटेलर की तरफ से, तीसरी है ये 4 मिलियन की पाकिस्तानी रिटेलर की तरफ से।
ओके साइनागोग,
तो भाई ये क्या है, ये क्या है, ये, ये, अ, किस, कैसे बेच रहे हैं, किसको बेच रहे हैं, क्या हो रहा है ये जनाब।
हाँ।
अच्छा, दूसरी जो खबर लगी हुई ट्रिब्यून में लगी खबर, वो कह रहे हैं Roosevelt hotel to be given on lease.
अरे बोली लग रही है और और कैसे बेचेंगे?
उसके लिए फाइनेंशियल एडवाइजर मुकर्रर कर दी गया। न्यूयॉर्क में कैबिनेट कमेटी हायर करने जा रही है, फर्म रूजवेल्ट होटल को देंगे उस प्राइवेटाइजेशन। और डार साहब ने कोई कमेटी चेयर की है गालिबन या क्या की है खुदा जाने। हाँ, डार साहब ने की, हेडेड बाय इसहाक डार साहब, sale of service international hotel to law ministry, और वहाँ से एक जनाब इसको कोई मुकर्रर हो गया बंदा।
यार देखो, खुद से नहीं चल रहा तो खंडर तो नहीं बनाना, प्राइवेटाइज करेंगे।
सही।
अब मसला ये है कि भाई कितने का, क्यों, कब, कैसे, कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, कोई बताएं लोगों को, कोई हमें समझाएं क्या इनको इन जगहों को बेच बेच के मईशत ठीक करनी है, क्या मतलब इसको बेच देंगे तो वो बयासी रुकनी काबीना खा जाएगी, वो क्या होगा?
हम्म। एतमाद में लिया जाए, रियासत की प्रॉपर्टी है। हम्म।
इलेक्शन वो कह रहे हैं कि जी आईएमएफ से मुआहदा खत्म हुआ है और फंड देने जा रहे हैं एमएनएज एमपीएस को।
ट्रस्ट डेफिसिट।
ये संजीदगी से बैठ के हमारे अकाबरीन जो है ना, ये नेशनल एक्शन प्लान को निकालें, हो सकता है तो उस शिक को निकाल दें फिर कि नेशनल एक्शन प्लान की शिक जो है ना कि माशी दहशतगर्दी, कि जिन्होंने मुल्क को लूटा उनको जूते मारने हैं, वो वाली शिक निकाल दें, बाकी पे तो अमल करें।
जी। सर। जी।
सर बात यह है कि जो डॉलर है।
देखो यार, शाहिद मसूद साहब वैसे बड़ी अच्छी अच्छी बातें करते हैं, लेकिन पिछले कुछ टाइम से ये अपनी एनालिसिस से पीछे हट जाते हैं। ये मेरा मेन ऑब्जेक्शन है इनकी बातों से। बाकी डेफिनेटली हर इंसान के अपने पॉलिटिकल नज़रियात होते हैं, कुछ पार्टीज़ को, कुछ लीडर्स को सपोर्ट करता है। अब प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि मीडिया में बहुत सारे ऐसे पर्सनस हैं जो समझते हैं कि ये इस वक्त जो पीडीएम है ये चलाए हुए कारतूस हैं और इन्होंने फिर से खा पी जाना है, क्योंकि सत्तर साल में यही लेके आए थे। अब वो ये भूल जाते हैं कि सत्तर साल में से तकरीबन चालीस साल मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के थे, तो इनके इनके पास तो है तीस साल, और बाकी के जो पाँच साल हैं या चार साल हैं वो पीटीआई गुजार चुकी है। तो आपके पास जितने भी फेसेस थे, चाहे वो पॉलिटिकल फेसेस हों चाहे वो नॉन पॉलिटिकल फेसेस हों, आपने सबको आजमा लिया, लेकिन ये मुल्क डाउनफॉल की तरफ ही गामज़न है, चलता जा रहा है उस तरफ। वाई? सिंपल सा जवाब है, बहुत ही सिंपल सा जवाब है। तो first thing is education system ठीक किया जाए। सेकंड चीज़ इज़ कि बहुत ज़्यादा जो आपने एक रेगुलेट नहीं किया हुआ ना मदरसों को, इन्हें इन्हें रेगुलेट किया जाए। इनको रेगुलेट करेंगे, इन पे कंपल्शन कर दें कि ये जो है ना आपकी जो एजुकेशन है, इस्लामिक एजुकेशन है, उसके साथ साथ ये आपकी जो सिंपल हम जो पढ़ते हैं दुनियावी एजुकेशन, ठीक है, जो राइज है, जो काम भी आएगी दुनिया में रहते हुए, आखिरत के लिए आप दे रहे हैं अच्छी बात है, लेकिन दुनिया के लिए भी एजुकेशन ज़रूरी है, वो लाजमी करें और बच्चों को साइंटिफिक एनालिसिस और सारा कुछ पढ़ाया जाए, और फिर बच्चे फ़ैसला करेंगे ना उन्होंने इस फील्ड को ज्वाइन करने। तो एक तो एजुकेशन सिस्टम, और सेकंड जो है कि जितने भी रिटायर्ड पर्सनल्स हैं या सर्विसमैन हैं, उनका सीधा सीधा हिसाब किया जाए कि भाई आपकी सर्विस से आपके पास ये एसेट होना चाहिए था, इस एसेट से अगर आपने कोई बिज़नेस शुरू किया है तो आपकी ये वैल्यू होनी चाहिए थी, उसके अलावा पैसा कहाँ से आया। अगर वो जवाब दे देते हैं और सेटिस्फैक्ट्री जवाब है ओके, नहीं दे पाते तो सर वो सारा माल सीज़ किया जाए और हमारे रिजर्व्स में डाल दिया जाए। वो आपको लगेगा कि ये ख्याली पुलाव है, लेकिन अगर इस मुल्क को ठीक करने तो हमें अकाउंटेबिलिटी तो करनी पड़ेगी। चलें अकाउंटेबिलिटी नहीं भी करनी, जो हो गया सो हो गया, आगे के लिए आप कर दें कि अब से ऑनवर्ड जितना भी होगा वो अकाउंटेबल होगा, हर चीज़ चेक की जाएगी और अपना लाइफस्टाइल चेंज किया जाए। जब हम ये चीज़ें शुरू कर देंगे, हमने जो ख़ुद को मुग़ल आज़म समझा हुआ है कि हमने जेब में आना है और कर्ज़ा लेके हमने चरगा खाना है, तो फिर तो हम फिर तो हम इसी तरह चीज़ें बेचते रहेंगे और करते रहेंगे। एक टाइम आएगा बेचने के लिए भी कुछ नहीं होगा तो फिर आप अपने मुल्क के इलाके लीज़ पे देना शुरू कर देंगे। एक टाइम आएगा वो भी नहीं होगा तो फिर कुछ भी नहीं होगा, फिर हम सड़क पे बैठे होंगे सब। ऑलमोस्ट अभी भी सड़क पे तो बैठे हुए हैं, लेकिन हम इस टाइम सूटेड बूटेड फ़कीर हैं। सूटेड बूटेड समझते होगे, पेंट कोट पहन के एजुकेशन डिग्रियाँ हमारे पास हैं और हम कटोरा लेके बैठे हैं। अभी हम इस टाइप के फ़कीर हैं। अगले बीस साल में क्या होगा कि हम कपड़े भी उतर जाएंगे लेकिन बैठे वहीं होंगे। तो मेरा ख्याल है जितने पाकिस्तानी सुन रहे हैं, सवाल उठाएं, लाइफस्टाइल चेंज करें, अपनी ज़ात से शुरू करें, सब कुछ ठीक हो जाएगा। अच्छे की उम्मीद रखनी चाहिए, लेकिन इस उम्मीद में हाथ पांव छोड़ के कुछ नहीं करना चाहिए कि मतलब हाथ पांव छोड़ दें, मेहनत करना छोड़ दें कि ठीक है अल्लाह की तरफ से कोई कमर, अल्लाह की तरफ से कोई करम हो जाएगा, ये भी नहीं करना चाहिए। मेहनत करेंगे तो करम भी हो जाएगा। बाकी मर्ज़ी आपकी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपने ख्याल रखिएगा। सी you guys.